आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आईएफसीआई लिमिटेड के बारे में। दो बड़ी खबरें लेके आए हैं। लोन बुक बड़ी ही अच्छी तरह से स्वॉलो हो रही है, इनकी बढ़ती ही जा रही है और गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत हेल्प कर रही है इनको आगे बढ़ने के लिए। तो इन सब के चलते हुए ये एक अच्छे पोजीशन पर है, आपके पोर्टफोलियो में मस्ट हैव है और टेक्निकली भी बहुत अच्छा बाउंस भी दिखाया है लोअर लेवल से इसने जहाँ से एक्सपेक्टेड था। देखिए लॉकडाउन के चलते हुए यहाँ पर केसेस बढ़ते जा रहे हैं, बट अभी इस बार का लॉकडाउन थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पर कंप्लीट लॉकडाउन नहीं है और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो चल रहे हैं। तो बिग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की जो डिमांड है यहाँ पर बढ़ती जा रही है, उनको फंडिंग करने के लिए गवर्नमेंट आईएफसीआई की तरफ बड़े उत्सुकता से देख रही है क्योंकि गवर्नमेंट के पास अभी स्पेंडिंग करने के लिए फंड्स अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर इनकी लोन बुक बहुत ज्यादा बढ़ेगी, ये एक्सक्लूसिव खबर जैसे ही आई मार्केट में, तो इस सब के चलते हुए आईएफसीआई के शेयर काफी तेजी से बढ़ने लगे। जैसा आपको पता है ये गवर्नमेंट की पीएसयू यूनिट है और यहाँ पर इन्होंने काफी सारे बड़े प्रोजेक्ट फंड किए हैं, चाहे तो आप सोलर सेल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, चाहे आप बिग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट्स जो इलेक्ट्रिसिटी या फिर सीमेंट या फिर ऑयल प्रोडक्शन में काम करते हैं, और या फिर आप किसी और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, रोड कंस्ट्रक्शन और इन सब में बात करें, तो ये एक अच्छी पहल है इनकी जो लॉन्ग टर्म में बढ़िया ग्रोथ बना के दिखाता है। अब अगर हम इसका भाव देखें तो देखिए आईएफसीआई कल एक अपर सर्किट में बंद हुआ है दस रुपए नब्बे पैसे के, जो कि हमारे हिसाब से एक अच्छी पहल है। यहाँ से दस रुपए पैंतालीस पैसे से खुला, काफी देर कंसोलिडेशन किया और जैसे जैसे मार्केट में खबर आती जा रही है वैसे वैसे स्टॉक ऊपर बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर इसने बहुत अच्छा बाउंस बैक दिखाया है आने वाले समय के लिए। अगर लॉन्ग टर्म में देखें तो ये बहुत बढ़िया ग्रोथ बनेगा। इसने जो बाउंस बैक दिखाया है, देखिए दोस्तों ये जो लेवल थे इसके, यहाँ पर आपके दो लेवल को हमने चार्ट पर मार्क करके बताया था। पहला लेवल था कि आपको खरीदना है ग्यारह रुपए तीस पैसे के आसपास और दूसरा लेवल जो था वो यहाँ पर दस रुपए चालीस पैसे के आसपास। तो देखिए वहीं पर दो तीन दिन घुमा और यहाँ से बहुत अच्छा टेन परसेंट का टेक्निकल बाउंस बैक दिखाया है, जो कि इस स्टॉक के लिए एक अच्छी खबर है हमारे हिसाब से। अब अगर हम देखें बुलिंजर बैंड के बेसिस पर, इसका सबसे पहला टारगेट ग्यारह रुपए पिछहत्तर पैसे और सबसीक्वेंटली तेरह रुपए पचास पैसे रहेगा यहाँ पर। तो खबर बहुत पॉजिटिव है। एक और खबर है इसके लिए एक्सक्लूसिवली, देखिए कोविड का इंपैक्ट माइक्रो कंडीशंस इंप्रूव हो रही हैं, जिसके चलते हुए ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि गवर्नमेंट फंडिंग और स्पेंडिंग बढ़ती ही रहेंगी इस कंपनी के लिए। चैनल का फाइव एफ हमेशा ध्यान रखना, पांच परसेंट ज्यादा आप कैपिटल इसमें निवेश नहीं करेंगे। और फ्यूचर आउटलुक बहुत पॉजिटिव है। अगर हम Q4 की बात करें तो यहाँ पर जो Q4 का रेवेन्यू की एक्सपेक्टेशन है, Q4 का रेवेन्यू जो आएगा वो करीब करीब एक हजार करोड़ के आसपास आने की उम्मीद है इस क्वार्टर में। और साथ ही साथ में अगर पैट की बात करें तो ये पैट यहाँ पर पॉजिटिव टेरिटरी में एंटर करेगा, करीब करीब पचास करोड़ के आसपास इसका पैट होना चाहिए। पिछले क्वार्टर में सात सौ करोड़ का लॉस था, तो उस हिसाब से ये एक अच्छी बुलिश व्यू है, लॉन्ग टर्म में अच्छा ग्रोथ बनेगा यहां से। अगर हम बात करें यहां पर Q4 का एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली मार्केट इसको अच्छा लाइक करेगा अगर इस तरह के नंबर आते हैं तो आईएफसीआई यहाँ पर as per our system analysis यहाँ पर इसकी बाइंग वैल्यू इमर्ज हो रही है अंडर वैल्यू रेंज में और फेयर वैल्यू रेंज के अंदर आते हुए। टेक्निकल के बेसिस पर अच्छा लेवल है बाय करने के लिए, प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और अगर हम डिमांड और सप्लाई की बात करें तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा डिमांड का जोर ज्यादा रहेगा, तो इसके चलते हुए ये स्टॉक थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया बाइंग लेवल है यहाँ पर खरीदने के लिए आपको। हमारा आउटलुक बहुत बुलिश है इसमें और हमारा टारगेट पचास रुपए का है आने वाले ढाई साल के अंदर, तो इसको आप प्लीज बाय कीजिए अपने पास और होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में मल्टी बैगर स्टॉक बनेगा। अगर हम बात करें यहाँ पर अपने परफॉर्मेंस की तो 2.4 लाख से 3.8 लाख विन वन एंड हाफ मंथ, पचास परसेंट का रिटर्न हमने one of our paid members को स्मॉल अकाउंट में, देखिए बड़े अकाउंट में तो बहुत लोग काम कर सकते हैं, पर छोटे अकाउंट में काम कर कर उसको रिजल्ट दिखाना एक बहुत ही टफ जॉब है और वो करके दिखाया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे साथ फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं, Day Trading कैसे की जाती है, साथ ही साथ में ये नौ सौ रुपए की एडमिन फीस है। आपको मई मंथ में आप चाहें तो मेल ड्रॉप कीजिए भवनाधीर number seven at the rate gmail dot com. और आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।